सर्दियों में बच्चों को ठंड लगना बहुत कॉमन होता है कई बार ठंड की वज़े से बच्चों की पसलिया चल जाती है उतला उनकी हार्ट बीट बढ़ जाती है तो ऐसे में हमें दो तीन चीजे ध्यान लगनी चाहिए अगर ऐसा हो गया है कि आपके बच्चे को ठंड लग गई है और उसकी पसलिया चल गई है आम भाशा में जो बोला जाता है तो उसको आप घर पे ही एक ओईल बना के लगा सकते है जिसमें आप अजवाईन को गरम तेल में गरम करेंगे और उसको चान के बच्चे की चेस्ट पर मसाज करेंगे और अच्छे से उसको कवर अप कर देंगे यह इनीशल में ही काम करता है अगर कोई अमर्जनसी कंडिशन है तो आपको हमेशा डॉक्टर की सला लेने चाहिए क्योंकि बच्चों में क्योंकि उनकी इमिनिटी बहुत वीक होती है और बहुत सेंस्टिव होते हैं तो कभी भी अपने ही हिसाब से इलाज नहीं करना चाहिए पर हाँ आप डॉक्टर का ट्रीटमेंट ले रहे हैं और फिर भी पेशिन को प्रॉब्लम है तो उसके साथ additional आप ये चीज़े कर सकते हैं तो आपको जल्दी relief मिलेगा बच्चे को और उसकी जो ठंड लगी होई है वो जल्दी से ठीक हो जाएगी बच्चों को ठंड लगती कहां से है अगर हमें ध्यान देने वाली बात ही है कि दो तीन तरह से ही एक तो सर से ठंड बहुत जल्दी लगती है दूसरा चेस्ट से ठंड जल्दी लगती है तो आपको हमेशा बच्चों को इन दो तरह से मतलब प्रोटेक्ट करना चाहिए और इससे ही जो भार का environmental होता है वो safe रह सकते हैं जब ठंड लग जाती है बच्चों को तो खाने में बदाम आप दे सकते हैं उनको ग्राइड करके सुखा बदाम आप दे सकते हैं थोड़ा सा मिश्री मिलाके ले सकते हैं अगर आपका बच्ची केस दो साल से जादा है और आप पांच बदाम और कुछ मिश्री मिला के पाउडर की फॉर्म में या ग्राइंड करके या सूखा अगर वो खा सकते हैं तो वो देने से जो अंदर ठंड होती है वो ठीक हो जाती है जब ठंड लग जाती है उसमें स्टीम बहुत जादा इफेक्ट करती है अगर आप स्टीम डारेक्ट दे सकते है तो बहुत अच्छा है अगर आप डारेक्ट नहीं दे सकते है उका बच्चा बहुत छोटा है तो आप गरम पानी में एक टावल छोटा सा हैंकी निचोड के उसकी चेस्ट पे लगाईए और उसको बार बार चेंज करते रहिए और उपर से उसको कवर अप कर दीजे यह ध्यान रखिए कि जब आप स्टीम दे रहे हैं या जब आप सिकाई कर रहे हैं तो बहार की हवा उसके डारेक्ट कॉंटेक्ट में नहीं आनी चाहिए आपको खिड़की दर्वाजे सब बंद करके यह सिकाई करनी चाहिए अगर आप दूद देते हैं बच्चे को रात को तो आप उसी में हल्दी और बदाम दोनों मिला कर भी देंगे तो इससे भी उनको हेल्प होगी यह दोनों में क्योंकि नुट्रिशन बहुत होता है और बॉड़ी के जो फाइट करने की ताकत होती है उस वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रस करें